तो इधर से इधर, इधर से उधर सिर्फ उड़ते रहना है, इससे में तैयारी नहीं होना है। उड़ते रहने से तैयारी नहीं होगा। आप कहोगे सर हम यहाँ चल जाएंगे, हम वहां चल जाएंगे, हम ये बैच ले लेंगे, हम टारगेट में चल जाएंगे, हम क्रैश कोर्स में ले लेंगे। तो सर जिंदगी भर टारगेट, क्रैश कोर्स ये चलते रहना है। तैयारी अगर संपूर्ण करना है तो आपको संपूर्ण होना होगा चेला जी। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिवार the Logical Science में। मैं हूं Alok Singh Aatish। उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे। मेरे मित्र, अभी एक नया ट्रेंड चल रहा है, बहुत सारे मित्र लगातार कंफ्यूज हो रहे हैं कि गुरुजी ALP and technician की तैयारी करनी है, लेकिन Science कैसे अच्छा होगा और Science को कैसे पढ़ा जाए ताकि हम लोग Science में 20 में से 20 स्कोर कर पाए। मेरे मित्र, ये समस्या फ्रेशर स्टूडेंट के साथ भी है और ये समस्या वैसे स्टूडेंट के साथ भी है जो लंबे समय से तैयारी कर रहे हैं। कहीं ना कहीं Exam के लास्ट डेज में या Exam हॉल में जाकर के हम लोग कुछ ना कुछ ऐसी गलती करते हैं जो हमारे लिए भारी पड़ता है और कहीं ना कहीं फिर हम लोगों के पास पछतावा के सिवा और कुछ नहीं रहा। तो मेरे मित्र, आज के इस वीडियो सेशन में हम लोग इसी चीज को डिस्कस करने वाले हैं कि आखिर ALP and technician के लिए जो Science का पोर्शन है उसको कैसे कंप्लीट किया जाए ताकि आप सीबीटी वन में 20 में से 20 ले आओ और सीबीटी टू के लिए अपना जगह सुनिश्चित। ध्यान में रखिएगा, टाइटल मैंने रखा है उलझन से सुलझन तक, इसीलिए क्योंकि उलझन का मतलब हुआ कंफ्यूजन और सुलझन का मतलब हुआ सॉल्यूशन। तो आज के इस सेशन में आपके अंदर जो भी कंफ्यूजन है उन सभी चीज का आपको सॉल्यूशन मिल जाएगा। और मेरे मित्र, बस आपको तीन काम करने हैं और इसलिए मैंने यहाँ पे लिखा भी है कि बस इतना कर लो, Science तेरे पीछे चलेगा। और बस आपको यही तीन चीज करने हैं और मेरी मानिए हंड्रेड परसेंट आप सिक्योर हो जाएंगे कि Science में आपको बीस में से बीस नंबर आसानी से आ जाएंगे। आप कहेंगे कैसे, तो आइए डिस्कस कर लेते हैं। मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा कि अगर हम लोगों को ALP and technician में सेलेक्ट होना है, ALP and technician में हमको सेलेक्ट होना है तो हमें क्या करना होगा? आप कहेंगे कि सर हमें सीबीटी वन से गुजरना होगा, साथ में सीबीटी टू से गुजरना होगा, और ALP के लिए अगर हम लोग जा रहे हैं तो हम लोगों को सर साइको से गुजरना होगा। मेरे मित्र, आपका पहला स्टेप क्या है? तो सर डोर है हमारा, डोर है हमारा सीबीटी वन। डोर क्या है हमारा? सीबीटी वन। जब तक हम इस दरवाजे को पार नहीं करेंगे आगे के ये दोनों दरवाजे पे हमारी कदम नहीं जा सकती। मेरे मित्र ध्यान देंगे कि सीबीटी टू जब आप, सॉरी, सीबीटी वन जब आपका डोर है, और ध्यान में रखिएगा कि इस डोर को पार करने के लिए आपको Science के बीस क्वेश्चन पूछे जाने हैं और आपको यहाँ पे Science में अच्छा करना है।
मेरे मित्र, जब आप इस डोर को पार कर लेंगे तब आपको सीबीटी टू में बेसिक ScienceScience एंड ईडी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, बेसिक ScienceScience एंड ईडी से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और वो टोटल कितने होंगे सर? 40 क्वेश्चन होंगे। यानी कि सीबीटी वन के बाद सीबीटी टू को भी पार करने के लिए आपको क्या चाहिए? तो सर ScienceScience चाहिए। भले ही यहाँ पे बेसिक ScienceScience लिखा हुआ है, इसका मतलब ये हुआ सर कि यहाँ पे जो ScienceScience पूछे जाएंगे वो आपके आईटीआई के वर्कशॉप कैलकुलेशन से रिलेटेड होंगे। और मेरे मित्र, आईटीआई का वर्कशॉप कैलकुलेशन कोनो एलियन या आप कह सकते हो किसी दूसरे जगह से उसका सिलेबस नहीं आता है, किसी दूसरे ग्रह से उनका सिलेबस नहीं आया हुआ है सर। वो सिलेबस भी आपके इस ScienceScience से मैच करता है, बशर्ते कि आपका जो गाइड करने वाला है वो आपको सही गाइड करे और आपके अंदर पढ़ने की जुनून होनी, वरना ये बेसिक ScienceScience एंड ईडी बहुत बड़ी चीज नहीं है सर। हाँ, इंजीनियरिंग ड्राइंग आपको थोड़ा सा परेशान करेगा तो 4-5 नंबर हमारा परेशान करेगा, बाकी के तो 35 क्वेश्चन हमारे हाथ में है। और 35 क्वेश्चन जो है आपका मेरे मित्र, यहाँ पे जो बेसिक ScienceScience है वो बेसिकली फिजिक्स और केमिस्ट्री है सर, और ऑलमोस्टली केमिस्ट्री नहीं सर, सिर्फ और सिर्फ फिजिक्स है सर, जिसमें कुछ आपको बायोलॉजिकल पोर्शन यानी कि इन्वायरमेंटल स्टडीज, थोड़ा सा कंप्यूटर लिटरेसी और फिर आपका जो हेल्थ और हेजार्ड है उससे संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। खैर सीबीटी टू की बात नहीं करेंगे। पहला हमारा प्रयास होना चाहिए कि सर अगर हम ScienceScience को पूरे अच्छा कर लेंगे, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी तीनों को अच्छा कर लेंगे, तो क्या वो बेसिक ScienceScience में काम आएगा? 100% काम आएगा। और चला सही कंसेप्ट चाहते हो तो ScienceScience में यहां पे आपको पकड़ बनाना होगा, यानी कि ScienceScience में आपको फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पे पकड़ बनाना होगा। यकीन मानो अगर फिजिक्स केमिस्ट्री बायो पे आपका पकड़ बन गया तो बेसिक ScienceScience यानी कि जो आईटीआई का वर्कशॉप कैलकुलेशन से रिलेटेड क्वेश्चन रहता है वो आपके लिए कुछ नहीं रहेगा। क्यों नहीं कुछ रहेगा? क्योंकि अगर आप फिजिक्स की तैयारी अच्छे से कर लेते हैं तो आपके यहाँ पे basic science and engineering drawing में जो बेसिक ScienceScience के पोर्शन मिलेंगे sir, most of the question numerical होंगे और फिजिक्स पे पकड़ होगा तो आप न्यूमेरिकल को अच्छे से हैंडल कर। इसीलिए बेसिक ScienceScience एंड ईडी आपके लिए कोई बहुत बड़ा चीज नहीं है। बड़ा चीज क्या है? बड़ा चीज है सर जो ScienceScience के मूल कंसेप्ट है, बेसिक कंसेप्ट है, उस पे हमारा पकड़ होना चाहिए। अब सवाल ये है कि गुरुजी अगर हम आपकी बात माने और alp & tech का, alp & tech का हमको सीबीटी वन, सीबीटी वन और साथ में सीबीटी टू दोनों को क्लियर करना होगा, तो इसके लिए क्या स्ट्रेटजी होगा, इसके लिए क्या रणनीति होगा? मैं सिर्फ ScienceScience ScienceScience की बात कर रहा हूं सर, विज्ञान की बात कर रहा हूं सर। मेरे मित्र, अगर आप सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों क्रैक करना चाहते हैं तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि आपको ScienceScience पे पकड़ बनानी होगी। ScienceScience में पकड़ के लिए आपके पास कौन-कौन से चैप्टर है सर, सॉरी आपके सब्जेक्ट हैं फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो।
बायो का काम आपको सीबीटी वन तक ही है, सीबीटी टू में बायो का आपका कोई काम नहीं है सर। और केमिस्ट्री का भी सीबीटी टू में बेसिक ScienceScience एंड ईडी में कोई काम नहीं है, फिजिक्स का ही पूरा काम है। हाँ, जब आप पीसीएम से भरेंगे technician के लिए तो वहां पे फिजिक्स केमिस्ट्री आपको काम आएगा, और वो भी न्यूमेरिकल सर। सर ये पूरा कैसे होगा? तो मेरे मित्र आप दुनिया का कोई भी Exam दे लो, चाहे आप alp & technician दो, एनटीपीसी दो, आरआरबी जेई दो, आरपीएफ के लिए दो, एसएससी सीएचएसएल दो, सीजीएल दो, आप अपना एमटीएस दो, स्टेनोग्राफर दो, यूपीएससी दो, बीपीएससी दो, बिहार एसआई दो, एमपी पुलिस दो, दिल्ली पुलिस दो, यूपी ट्रिपल एससी दो, कोई भी Exam दो, सभी Exam के क्वेश्चन को पैटर्न समझने के लिए सर सब्जेक्ट वाइज पीवाईक्यू बहुत जरूरी। या फिर आप कह सकते हो कि सर सभी Exam के पैटर्न को समझने के लिए कि करंट में क्या पैटर्न चल रहा है, किस हिसाब से क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उस चीज को टैकल करने के लिए हमको कहां पे कहां पे फोकस करना होगा सर? पीवाईक्यू पे फोकस करना होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पे फोकस करना होगा। और मेरे मित्र अगर आप यहाँ पे alp & tech की बात करेंगे तो यहाँ पे आपको सबसे पहले सबसे पहले जो फोकस करना चाहिए वो पीवाईक्यू पे फोकस करना चाहिए। सबसे पहले आपको पीवाईक्यू करना चाहिए, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करना चाहिए। बहुत सारे मित्र हालांकि देख भी लिए होंगे, बहुत सारे मित्र नहीं देखे होंगे, बहुत सारे मित्र अभी होंगे कि तैयारी स्टार्ट करेंगे। तो जब भी आप तैयारी स्टार्ट करें, मेरी एक सलाह माने, SCIENCE में अच्छा करना है तो सबसे पहले आपके alp & tech जो 2018 में 30 शिफ्ट में Exam हुए हैं उसके टोटल पीवाईक्यू को आप एक बार देख जाइए सर। अगर डिस्कशन मिल रहा है तो और अच्छी बात है, नहीं मिल रहा है तो भी सारा एक बार आप पढ़ जाइए। क्या होगा सर, इससे आपको यह पता चलेगा कि आखिर जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसका लेवल क्या है, क्वेश्चन किस लैंग्वेज में पूछे जा रहे हैं, क्वेश्चन का पैटर्न क्या है। और मेरे मित्र जब आप पीवाईक्यू सॉल्व कर लेते हैं या पीवाईक्यू पूरा अच्छे से देख लेते हैं, पढ़ लेते हैं, तब आपको जरूरत होती है यहां पे अपने कंसेप्ट को बिल्ड करने की, आपके कंफ्यूजन को दूर करने की। कैसे दूर होगा? तो सर कंफ्यूजन दूर होगा SCIENCE पढ़ने से, फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ने से। मेरे मित्र अब आपको पीवाईक्यू के बाद क्या करना होगा? तो sir physics chemistry bio, physics chemistry bio तीनों को पढ़ना होगा। आप कहोगे सर बहुत बड़ा आडंबर है, पूरा फिजिक्स पूरा केमिस्ट्री बायो सर बहुत मुश्किल है, संभव नहीं हो पाए। मेरे मित्र बहुत ज्यादा आपको पढ़ाई नहीं करनी है, आपको नौकरी लेना है सर, विद्वान नहीं बनना है। और आपका alp & technician का जो सिलेबस होगा सीबीटी वन के लिए या सीबीटी टू के लिए, दोनों जगह पे आपको क्या लिखा हुआ मिलता है? तो सर अंडर टेंथ, यानी कि टेंथ तक ही आपको SCIENCE कंप्लीट करनी है, यही तो नहीं हो पाता है। मेरे मित्र आप हमारी सलाह माने, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो के लिए आप अपने कंसेप्ट को पूरी तरह से तैयार करने के लिए सर एनसीईआरटी बुक का सहारा, एनसीईआरटी बुक का सहारा। आप कहेंगे सर एनसीईआरटी बुक कहां से लेके कहां तक पढ़ेंगे? मेरे मित्र एनसीईआरटी बुक आप क्लास नाइन्थ और टेंथ का सिर्फ बायोलॉजी, फिजिक्स और केमिस्ट्री पढ़ ले सर, ये आपके लिए रामबाण रहेगा। बाकी आप लोग कहीं ना कहीं से कुछ ना कुछ जरूर पढ़ रहे हो, लेकिन अपने कंसेप्ट को बिल्ड करने के लिए सर ये फिजिक्स केमिस्ट्री बायो का जो एनसीईआरटी बुक है क्लास नाइन्थ और टेंथ, इसको आप जरूर कर ले सर पीवाईक्यू के बाद। ध्यान में रखिएगा कि एनसीईआरटी बुक को पढ़ने का मतलब ये नहीं हुआ कि बुक खोल लिए पेज गिन दिए, ये नहीं पढ़ना है सर। एनसीईआरटी बुक को पढ़ने का मतलब ये है कि सर प्रत्येक चैप्टर का जो कंसेप्ट है वो हमारे माइंड में होना चाहिए, साथ में प्रत्येक चैप्टर का थ्योरी प्लस न्यूमेरिकल और साथ में मेरे मित्र एग्जाम्पलर, साथ में एग्जाम्पलर, ये तीनों आपके लिए जरूरी है। बगैर इन तीनों के आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं होगा। अगर थोड़ा सा भी कंफ्यूजन रहता है तो सर वो आपके एक से दो नंबर का क्या होगा सर, कटने का कारण बने। तो अगर आपको Science के थ्योरेटिकल पोर्शन पे पकड़ बनाना है तो चेला जी कम से कम क्लास नाइन्थ और टेंथ का एनसीईआरटी बुक आप जरूर रीड कर लीजिए Science का, फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी। मेरे मित्र ध्यान दीजिएगा कि आप तैयारी करने के लिए क्या कर रहे हैं सर, पीवाईक्यू को आपने पहले पढ़ लिया, फिर आप अपने थ्योरी को बनाने के लिए physics, chemistry, biology NCERT book से कर रहे हैं। अब इसके आप थ्योरी को पढ़ें, न्यूमेरिकल क्वेश्चन, एग्जाम्पलर, एक्सरसाइज जो भी है सब कर डालो सर। और इतना करने के बाद ये एग्जाम्पलर के क्वेश्चन थोड़े टफ होते हैं, और अगर आपने इसको भी पार पार लिया तो आप समझो सर कि Science का जो आपका 80% सिलेबस है, Science का जो 80% सिलेबस है वो आपके माइंड में आ चुका, Science का 80% सिलेबस आपके माइंड में आ चुका। अब मेरे मित्र यहां पे आपको जरूरत है अपने तैयारी में पैनापन लाने की, कि आपने जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और साथ ही साथ जो एनसीईआरटी बुक दोनों का कंसेप्ट लिया है उसका यूटिलाइजेशन कहां पे होगा। अब रेलवे आपके लिए तो 20 या 50 या 100 सेट मॉक टेस्ट पहले से तो नहीं ला देगा कि हम इस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछेंगे, तो सर हम लोग को तो अपडेटेड क्वेश्चन नहीं मिलेगी। मेरे मित्र बिल्कुल आपके पास अवेलेबल है, आपके पास अपडेटेड क्वेश्चन भी अवेलेबल है। और इस बार टीसीएस ने तो जज्बात ही बदल दिए थे सर, एनसीईआरटी का पूरा कॉपी पेस्ट चला था सर, पूरे शिफ्ट में आप देख लोगे। आप कहेंगे सर इसका मतलब ये हुआ कि आप इशारा ग्रुप डी क्वेश्चन तरफ कर रहे हैं। बिल्कुल सर, ध्यान दीजिएगा, अभी बहुत सारे बुद्धिजीवी मित्र होंगे हमारे जो ग्रुप डी के क्वेश्चन को पहले ही पलटने लगेंगे, दिमाग खराब हो जाएगा चला। अगर सीक्वेंस नहीं चलोगे तो इधर से इधर, इधर से उधर सिर्फ उड़ते रहना है, इससे में तैयारी नहीं होना है। उड़ते रहने से तैयारी नहीं होगा। और याद रखिएगा, एक ऑनेस्टली मैं आपको बता रहा हूं, कि तैयारी आपके शांत होने से होगा। जब तक आपके अंदर अकेला रहने की प्रवृत्ति नहीं आएगी, बुक के साथ खेलने की प्रवृत्ति नहीं आएगी, तैयारी नहीं होने वाला है। चला आप कहोगे सर हम यहाँ चल जाएंगे, हम वहां चल जाएंगे, हम ये बैच ले लेंगे, हम टारगेट में चल जाएंगे, हम क्रैश कोर्स में ले लेंगे, तो सर जिंदगी भर टारगेट क्रैश कोर्स ये चलते रहना है। तैयारी अगर संपूर्ण करना है तो आपको संपूर्ण होना होगा चेला जी, आपको बैठना पड़ेगा। You have developed the sitting power, sir बैठना पड़ेगा। और जब तक सिटिंग पावर नहीं होगा तब तक सर सफलता कोसों दूर होगी। और उछल उछल के कभी ये कर रहे कभी वो कर रहे, उसमें पढ़ाई नहीं होती है, टाइम पास होती है। तो मेरे मित्र पहले एक सीक्वेंस जो है पीवाईक्यू से आपको आइडिया लग रहा है क्वेश्चन कैसे पूछा जा रहा है, किस लैंग्वेज में पूछा जा रहा है। आपने क्या करा कि सर एनसीईआरटी से हमने फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी का theory numerical example exercise question सारा कर डाला। हमारे पास तो कंसेप्ट आएगी ना, ये इतना पढ़िएगा तो कंसेप्ट नहीं आएगा। चलो इतना पूरा अगर माइंड में सेट हो जाए तो समझ लो फाड़ दोगे कैसनो Science को। अब इतना करने के बाद आपको सर प्रैक्टिस करना है। अब यहां पे बात आएगी किसकी, प्रैक्टिस सेट की। चलो किसकी बात आएगी, प्रैक्टिस सेट की। और मेरे मित्र प्रैक्टिस सेट जो है उसमें क्या होगा, तो सर हमको 20 क्वेश्चन, चूंकि सीबीटी वन पहले होनी है तो पहले हम सीबीटी वन को लेके चलेंगे। सीबीटी टू के लिए तैयारी हमारा इंटरनल रहेगा, शो ऑफ नहीं रहेगा कि हम सीबीटी वन के जगह सीबीटी टू पढ़ रहे हैं कि सीबीटी वन तो हो ही जाएगा, पता चला सीबीटी वन नहीं, दरवाजे नहीं पार किए। तो ऐसा नहीं करना है। पहले टारगेट फर्स्ट स्टेप होना चाहिए, देन टारगेट सेकंड स्टेप होना चाहिए। और हम बेसिक Science एंड ईडी पे मेहनत कर रहे हैं, ये हमारा अपना एक गुप्त सूचना होना चाहिए सर। अब लोग को दिखा रहे हैं कि हम बेसिक Science पहले पढ़ रहे हैं, तो लोग को लगेगा सीबीटी वन तो ये पास कर लेगा, पता चला सीबीटी वन ही नहीं पास हुआ तो बेसिक Science धर ले रह जाएगा चला। तो आपको पहले क्या करना है सर, पहले सीबीटी वन को टारगेट करना है। और ध्यान दीजिए, अब आपको यहां पे अपडेटेड क्वेश्चन का प्रैक्टिस सेट करना है, अपडेटेड क्वेश्चन का आपको प्रैक्टिस सेट करना है, ठीक है सर। और बगैर अपडेटेड क्वेश्चन के प्रैक्टिस सेट किए, प्रैक्टिस किए हुए आप Exam हॉल में नहीं जाएंगे सर, अगर आप हमारी सलाह मानते हैं तो। कम से कम आपको 30 से 40 सेट तो जरूर करना चाहिए सर, मिनिमम प्रैक्टिस, ऐसे आप जितना कर लो। आप कहोगे सर फिर प्रैक्टिस सेट में अपडेटेड क्वेश्चन कैसे मिलेंगे, तो भाई मेरे प्रैक्टिस सेट में जरूरी है कि हम ALP and technician का ही अपडेटेड क्वेश्चन करेंगे, आरआरबी जेई का भी कर सकते हैं, हमको अपना लेवल बढ़ाना है, क्योंकि बेसिक तो आपने यहीं से मजबूत कर लिया, तो लेवल बढ़ाने के लिए तो हम सर कई तरह के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। और मेरे मित्र जब आप इन सभी चीजों को करने के बाद प्रैक्टिस सेट को सॉल्व कर रहे होंगे तो मैं आपको ये गारंटी के साथ कह सकता हूं कि आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस लेवल बूस्टअप होगा सर, आपके अंदर जो कॉन्फिडेंस लेवल बूस्टअप होगा, वो आप खुद ही समझ पाए। और मेरे मित्र, अगर आप इतना तीन चीज, बस इससे ज्यादा और कुछ नहीं, आप इतना तीन चीज कर लेते हैं तो सीबीटी वन में सर आप 20 में से 20 ला सकते हैं। सीबीटी वन में 20 में से 20 ला सकते हैं बिना किसी हेजिटेशन के, बिना किसी हिचक। मतलब ये हुआ सर कि अगर हमको, अगर हमको सर, अगर हमको CBT one ALP and tech, ALP and tech CBT one में सर, सीबीटी वन में Science में 20 में 20 लाना है, Science में 20 में 20 लाना है, तो हमको तीन स्टेप चलना होगा। तीन स्टेप में पहला स्टेप क्या है सर? पहला स्टेप है ALP and tech, ALP and tech PYQ solution, ALP and tech PYQ solution. दूसरा स्टेप क्या है? दूसरा स्टेप है sir NCERT, NCERT class, NCERT class ninth plus tenth full book sir, physics chemistry biology included. Biology में भी सर एग्जाम्पलर करेंगे ताकि आपको डायग्राम वाला क्वेश्चन दिया जाए तो आप परेशान ना हो। और साथ में, साथ में न्यू पैटर्न, न्यू पैटर्न या आप कह सकते हो updated question practice, updated question practice, updated question practice. ये तीन स्टेप आपको करना है। First step, second step, third step. पहला स्टेप में क्या कर रहे हो चला, अपने आप को आंक रहे हो कि हम कितना जान रहे हैं। दूसरा स्टेप में हमको पता चल गया कि हमको क्या करना है, हम अपने कंसेप्ट पे काम कर रहे हैं। यहाँ पे हम थ्योरी का भी काम करेंगे, न्यूमेरिकल भी काम करेंगे, एग्जाम्पलर भी काम। न्यू पैटर्न में सिर्फ सर हम सेट लगा रहे हैं और देख रहे हैं कि हमारा स्कोर किस तरह से बढ़ रहा है या फिर घट रहा है। अगर घट रहा है तो काम करने की जरूरत है, बढ़ रहा है तो बल्ले बल्ले है। और मेरे मित्र यकीन मानिए, अगर आप इतना कर लेते हैं तो आपको 20 में से 20 लाने से कोई नहीं रोके। आप कहोगे सर ये सब तो ठीक है, हम कर लेंगे, लेकिन अपने से तो रेगुलर हो नहीं पाएगा। मेरे मित्र, मैं आप सबों की सुविधा के लिए, आप सबों की सुविधा के लिए ये आपका जो अभी जस्ट आपने देखा था थंबनेल पे ALP and tech science express, ये एक नया सीरीज आप सबों को समर्पित कर रहा हूं। जिस तरह हमने ग्रुप डी एग्जाम में सर आपको शिफ्ट वाइज पीछे के क्वेश्चन का डिस्कशन कराया, और जिस तरह से मैंने आपको ग्रुप डी एग्जाम में हर एक चीज, चाहे न्यूमेरिकल हो, थ्योरेटिकल पोर्शन हो, प्रैक्टिस सेट हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हो, जिस तरह से सारी चीजें प्रोवाइड कराया, ठीक उसी तरीके से आपका जो ALP and tech science express है सर, ये आप सबों को समर्पित है। इसमें क्या होगा तो सर, इसमें ALP and tech science express में जो है सर, इसमें हम आपको सबसे पहले एएलपी के जो शिफ्ट वाइज Science क्वेश्चन है उसको डिस्कस कराएंगे। यानी कि यहां पे जो मैंने आपको बताया कि आपको पीवाईक्यू करने हैं, पीवाईक्यू का सॉल्यूशन डिस्कशन के साथ करना है, तो मेरे मित्र ये alp & tech का जो आपका Science एक्सप्रेस आप सबों को समर्पित है, जिसमें आप सबों को सवार होना है, उसमें आपको क्या मिल रहा है? तो सर शिफ्ट वाइज डिस्कशन मिल रहा है, शिफ्ट वाइज डिस्कशन मिल रहा है। अब बहुत सारे मित्र कहीं ना कहीं कई जगहों से देख लिए होंगे PYQ question, shift wise question, बहुत सारी चीजें देख लिए होंगे। मेरे मित्र मैं यहाँ पे जज्बात को पलटने वाला हूं। हम यहाँ पे शुरू के शिफ्ट से डिस्कशन नहीं करने वाले हैं, हम यहाँ पे लास्ट के शिफ्ट से डिस्कशन करने वाले हैं और शुरू तक जाने वाले हैं। यानी कि जो हम लोग शिफ्ट वाइज डिस्कशन करेंगे सर, वो कहां से करेंगे स्टार्ट? लास्ट शिफ्ट से करेंगे, लास्ट शिफ्ट से करेंगे। और मेरे मित्र ये जो शुरुआत होगी ये फिर से आपका ग्रुप डी वाली जो शुरुआत थी सर उसी तरीके का होगा। और यहां पे भी हम लोग चारों ऑप्शन को कंप्लीटली डिस्कस करेंगे। ये नहीं कि ए का आंसर ए, बी का आंसर बी, ऐसा नहीं। यहां पे चारों ऑप्शन को फुल एनर्जी के साथ डिस्कस किया जाएगा ताकि जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के मायने हैं वो आपको समझ में आए। और मेरे मित्र आप सबों के मन में आ रहा होगा कि गुरुजी थ्योरी तो आप करवा दोगे, लेकिन न्यूमेरिकल अगर करवा देते तो और ज्यादा बेटर होता, क्योंकि बहुत सारे मित्र नीचे कमेंट करते रहते सर न्यूमेरिकल करवाओ, न्यूमेरिकल ही पढ़ाओ आप। मेरे को मालूम है कि आप लोग क्या कमेंट लिखते हैं क्या नहीं लिखते। भाई मेरे आपको परेशान नहीं। न्यूमेरिकल के लिए मैं आपसे अभी थोड़ा सा टाइम लूंगा, क्योंकि पीवाईक्यू क्वेश्चन का जो कलेक्शन है वो हो रहा है, उसमें से मैं चाह रहा हूं कि जो न्यूमेरिकल क्वेश्चन है उसको अलग से छांट करके चैप्टर वाइज उसको कैटेगराइज कर दिया जाए और उसी चैप्टर वाइज कैटेगरी को आप सबों के सामने प्रस्तुत किया जाए, ताकि आपको चीजें समझने में आसानी हो और आप उसको सही से गेन कर पाओ। तो सर यहां पे आपका प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का मसला हल, न्यूमेरिकल का मसला हल। रही बात सर एग्जाम्पलर के न्यूमेरिकल क्वेश्चन, वो भी सर हम आपको करवाएंगे। अब रही बात कि सर थ्योरी, तो सर पूरा थ्योरी कराना संभव नहीं है क्योंकि अलग-अलग बच्चों का अलग-अलग रिक्वायरमेंट होता है। तो यहां पे हम ये करेंगे कि सर जो भी जटिल आपके टॉपिक होंगे उस टॉपिक को आपके सामने इंपॉर्टेंट टॉपिक के रूप में लाने का कोशिश करेंगे ताकि वो चीजें आपको समझ में आए। मतलब ये हुआ कि सर शिफ्ट वाइज क्वेश्चन भी आप यहां से डिस्कस कर लेंगे चारों ऑप्शन के साथ, पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा। अभी तक अगर आप हमारे टेलीग्राम से नहीं जुड़े हैं तो नीचे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जुड़ जाएं, वहां पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी यूट्यूब क्लास की।
तो पीवाईक्यू का आपका काम खत्म हो गया, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर में न्यूमेरिकल का काम खत्म हो गया। आप कहोगे खाली सर एग्जाम्पलर न्यूमेरिकल करवाएंगे, नहीं चिला, पूरा न्यूमेरिकल करवाएंगे, चैप्टर वाइज हम न्यूमेरिकल करवाएंगे आपको एनसीईआरटी का। और इसके लिए आपको कोई पेड कोर्स में नहीं जुड़ना है सर, वो सारा चीज यूट्यूब पे होगा। इसके लिए आपको पेड कोर्स में जुड़ने की जरूरत नहीं है। और मेरा कभी भी सर मोटो नहीं रहता है कि मैं यहाँ आकर के आपके पास पेड कोर्स ले लो, पेड कोर्स ले लो, इसी बैच से सफलता मिलेगी, अगर सफल होना चाहते हैं तो यहीं पे आना, ऐसा कुछ नहीं है सर। सफलता आपको हमारे बैच में आने से नहीं मिलेगी, सफलता आपको पढ़ने से मिलेगी, सफलता आपको सही गाइडेंस से मिलेगी। तो मेरे मित्र, आप सबों को ALP and technician के Science प्रिपरेशन के लिए अगर स्टेप फॉलो करना है तो ये स्ट्रेटजी आपके लिए और ये स्टेप आपके लिए बिल्कुल ही परफेक्ट है। पहले हम लोग ALP & TECH SCIENCE EXPRESS में शिफ्ट वाइज क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं, उसके बाद हम लोग न्यूमेरिकल पे काम चल रहा है, न्यूमेरिकल क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, और फिर जब न्यूमेरिकल क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है तो सर ये जो आपका प्रैक्टिस पेपर है न्यू अपडेटेड क्वेश्चन का, जो आपके पिछले ग्रुप डी एग्जाम में जो रिसेंटली अभी हुआ है उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो आपको करवाया जाएगा 20-20 क्वेश्चन पर डे के सेट में। और अब आप बताओ कि अगर आप इतना चीज कर लेते हो तो क्या लगता है आपको कि Science आपको फंसा लेगा या फिर Science को आप फंसाओगे? आप कहोगे सर बस इतना कर लेंगे तो Science हमारे पीछे पीछे सही में चले। आप सबों के मन में आ रहा होगा कि गुरुजी, अ, आपका कोई सीरीज तो कंटिन्यू नहीं रहता है, ब्रेक हो जाता है। मेरे मित्र, आप सबों को भी मालूम है कि पिछले कुछ दिनों से मैं किस चीज़ में परेशान हूँ और जो चीज़ परेशान कर रहा है वो अभी भी यहाँ पे है ही, मतलब निकला है, थोड़ा सा निकला है, अभी भी मतलब बहुत ज़्यादा हिस्सा है, तो कहीं ना कहीं वो कारण बन जाता है। लेकिन आप सभी भी हमारे लिए इंपॉर्टेंट है और, अ, आप यूं मानो तो ये पूरा का पूरा परिवार आपका है। तो आपको सही से चलाने के लिए हमें तो संपूर्ण रूप से चलना होगा। तो इसी वजह से थोड़ी सी रुकावटें आई है, लेकिन अब मेरी पूरी कोशिश है कि आपकी जो भी सीरीज चले वो पूरी तरह से कंटिन्यू रहे। और मेरे मित्र, इसी चीज को देखते हुए हमने आपके इस ALP & TECH SCIENCE EXPRESS जो सेशन है उसको सर कल शाम से लाने का प्रयास करा है और कल शाम से लाने का सोचा, यानी कि कल 16 मार्च 2023 पर डे शाम के सर 7 बजे रेलवे प्रिपरेशन के लिए मैंने ये टाइम अपने चैनल पे फिक्स कर रखा है। पर डे शाम के 7 बजे, पर डे शाम के 7 बजे sir ALP & TECH SCIENCE EXPRESS PYQ shift wise question discussion में सर जुड़ना मत भूलें। और यहां से हम लोग अपने जर्नी को स्टार्ट करते हैं सर 20 बटा 20 लाने की, और फिर आगे हम लोग एक एक करके इस तीनों स्टेप को फॉलो करते चले जाएंगे। और मेरे मित्र यकीन मानिए कि अगर आप जुड़े रह गए तो Science की पूरी जिम्मेदारी हमारी होगी और आपको ये कह के जाना होगा कि सर हमने जो Science पढ़ा वो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आया।
तो मेरे ख्याल से कि ALP and technician CBT one में Science में 20 में 20 कैसे ला जा सकता है, इस चीज को आप बखूबी समझ पाए होंगे। और साथ ही मेरे मित्रों उम्मीद ये भी करते हैं ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो, और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा, ताकि आप जैसे जितने भी student ALP and tech science का प्रिपरेशन करना चाहते हैं, किसी उलझन में फंसे हुए हैं, उनको एक सही मार्गदर्शन मिल पाए और वो भी अपने गोल को पूरी तरह से सर पूरा कर पाए। मिलते हैं हम लोग फिर अपने अगले वीडियो सेशन में, तब तक के लिए best of luck, thank you, have a nice.